समय को कहेंगी पूजा करें और क्या आप ये साल्मान कोको कहने ख़ये मेरा समया ना मुझे को function DR समन्थ नया मुझे सलमान से कोई रावी कुछ या देना नीइ ना मुझे उनकी इस लिए मेरा समन्ध ही नहीं मगर में सकरा साल से ओठ और तो जगतों, बच्चों और आद्मियों और छोटी चोटी बचियां, 5-5 साल की बच्चियां जो इंडिया से लाई गई होती बच्चियांर, रहें हरी जो भार्याना से लाई गई होती है, मायमी, फ्लॉरिडा में सेक्स ट्राफिकिंग रिंस में बेचने के लिidée उनके लिए मैं सित्रा साथ से लड रही हूँ तो मैं एंटाई डेध पेनल्टी हूँ, मैं एंटाई मिर्डर हूँ, मैं एंटाई बाइलेंस हो और मैं गन्दी फॉलर हूँ और मैं बातू की फॉलर हूँ हूँ और मैं बाइवंस में बिल्कुल नहीं दिलीव करें अब मेरा अगला सवाल सोमी अली आपसे ये है आपने कहा कि सल्मान खान जब जोथपुर से वापस मुंबई गय थे तो उन्होंने ये बाते शेयर की थी कि सल्मान को नहीं पता था कि ये काला हिरन जो है बिश्टोई समाज उसको पूजता है आपने ये बात कही और वो इस बात को लेकर चंतित परिशान भी थे लेकिन अभी एबी पी न्यूस पर सलीम खान साहब जो कि सल्मान खान की पता है उन्होंने भी एक्स्क्लूसिफ कि मुझे उनको जो बोलना है वो को उनको बोलें जो मैं अज़ए यदर्स तरृब को मैं याद है बयांन dinosaurs को मुझे ना सल्मान से वापस रिष्टा करना है ना सल्मान से मुझे पु segregivity मिलनी है क्योंकि मुझे उनसे कुछ लेना देना देना नहीं है नांगीव Customs रहनेना देना है, उनकी family कि क्या सोच है, सल्मान माफीρα माँखे, नहीं माँखे, वो उनका काम है वो जाने, सलीम साहभ जो हैं, सलीम अंकल जो बोले वह उनकी मरसी है, उसमें मैं दाखिल उसमें मैं हिस्सा नहीं ले सकती क्योंकि वो मेरे बुजर्ग है और मैं उनकी इज़त करती हूँ और मैं इस बारे में कुछ नहीं जानती मैंने सुना उन्हों ने ऐसा बोला मगर वो उनकी मर्जी है हर इंसान को हखे अपना उपिनियन देने का अगर बात सच की है आपकी बात बिलकुल सही है कि हर को अपना आपणियन दे सकता है लेकिन बात सच की है क्यूंकि अगर सलीम खान साब बोलें अब ये आप जईर्नलिस्टि ए मिरे ब्राद कास्ज जर्नलिस्म का आप ब्राध कास्ज जर्नलिस्टी में में ब्राद कास्ज जर्नलिस्म लाइन हैं। इस जो एक पजल जैसे होत अब ते जो oking कौन सच और कौन सही बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है या कौन मतलब क्यों बोल रहा है किस वज़ा से बोल रहा है मैं सलीम सहाथ की सलीम अंकल की बहुत ही इज़त करती हूं और मैं कभी उनके खिलाफ ना मैं उनकी कोई बुराई करूँगी ना मैं उनके साथ बत्तमीजी करूंगी यह हमारी जो तमीजोर टैजीब है वह में जिस तरह अबर्णी हमारी जो हुई है हमारी घर में हम भुजर्गों के साथ बत्तमीजी नहीं करते और खास तोर पर सलीम अंकल जो मेरे सबसे फेवरिट इंसान सलीम अंकल और सल्मा अंती जो है उन उस घर में हैं तो उनकी तो मैं तभी भी उनकी बत्तमीजी उनके साथ नहीं करूंगी चला.. आगा मैं एंकी भाइका को डिनाय करूंगी। ना मिंन की बात को एक्सेप्ट करूंगी। उनका उपिनियन है। मेरा उपिनियन मेरी सचाई मेय सचाई है। अब आप पत्रकार हैं। मैं भी रिणर्डाश्ड जॉन Selोडिके हैं। ढप सबते हैं। आप इस पजल को जोड़िये, मैं तो मैयनी फ्लॉरिडा में बैठी भी हूँ, तो मुझे आपको जाला चांकारी होगी, और 1998 में सल्मान 33 अग थे, जिस उमर का आदमी लॉरेंस विष्णोई इस वक है, वो बहुत यंग थे उस टाइम पे, और मैं जब भी सल्मान के साथ हंटिंग पे गई हूं, तो कोई जानवर नहीं मारा गया है, क्योंक्षे में नकली खास के जानवर भाग जाया। क्यूडे मुझे मुझे हंटिंग से, यह मैं अभी हंटिंग के बहुआ था हूं, क्योंक्र में हंटिंग को're इसके मतलब नहीं है, कि दूसरे लोग arbeitet मना हो करनिया करो वो तुम्हारे उपर है मगर मुझे पसंद है अगर आप इसको बताना चाहें आप सलमान खान की बहुत दोस्त रही है कई सालों तक आपका रिष्टा रहा है अगर उसके बारे में आप बताना चाहें कि क्यों तूटा और हंटिंग को लेकर और खास दूर से जोदपुर में जराजिस्तान में जो कुछ भी हुआ उसको लेकर सल्मान खान को आपके और से क्या सलाह दी गई थी पहला आपका सवाल सबसे पहले पहला सवाल क्या है आपका आपने तीन सवाल पूछे हैं मेरा ये सवाल है कि कितने सालों तक सल्मान खान के साथ आपका रुष्टा था 1991 से लेके 1999 तक क्यों टूटा मैं इसका जवाब इसलिए नहीं दूँगी क्योंके मैं एक औरत हूँ और मैं किसी दूसरी औरत का नाम इसमें नहीं लेना चाहती क्योंके उस औरत जो है वो औरत अब मुव आन हो चुकी है इस बात को बाइस तेएस साल हो चुके ABP News आपको रखे आगे